हेलो दोस्तों, welcome my channel JMS study point. Bihar board ने 2023 का मॉडल पेपर जारी किया है, जिसका आंसर की मैं लेकर आई हूँ। अगर आपका सब्जेक्ट म्यूजिक है तो इस वीडियो को पूरा देखें। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, राग केदार का वादी संवादी क्या है? किसी भी राग का प्रधान वादी स्वर कहलाता है। किसी भी राग का प्रधान स्वर वादी कहलाता है और दूसरा प्रधान स्वर जो इसके बाद आता है वो संवादी कहलाता है। राग केदार का पूछ रहा था तो इसका आंसर होगा म और सा, यानी म मध्यम और सा षड्ज हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग यमन किस थाट का राग है? राग यमन जो है वो कल्याण थाट का राग है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा कल्याण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग भैरव की जाति क्या है? राग भैरव की जाति संपूर्ण है, इसमें सातों स्वर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीन ताल की तीसरी ताली किस मात्रा पर पड़ती है? तीन ताल की तीसरी ताली तेरहवीं मात्रा पर होती है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तेरहवीं मात्रा पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग भीम पलासी किस थाट का राग है? राग भीम पलासी काफी थाट का राग है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा काफी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वरों को कितने वर्गों में बांटा गया है? स्वरों को कितने वर्गों में बांटा गया है? स्वरों के कितने वर्गों में बांटा गया है? तो तीन वर्गों में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संगीत का आधार किसे माना जाता है? संगीत का आधार स्वर को माना जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है स्वर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सबसे अधिक मात्राओं वाला ताल कौन सा है? सबसे अधिक मात्रा तीन ताल में होता है, इसमें सोलह मात्रा होता है।
और चार ताल में चार ताल में बारह मात्राएं होती हैं और रूपक में सात और दादर में छः। तो सबसे अधिक मात्रा तीन ताल में होता है सोलह। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तीन ताल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रागों की उत्पत्ति किससे हुई? रागों की उत्पत्ति किससे हुई? रागों की उत्पत्ति किससे हुई है? तो थाट से हुई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा थाट। अगला क्वेश्चन, षडज ग्राम की कितनी मूर्छनाएं होती हैं? तो सात होती हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोमल स्वर कितने हैं? कोमल स्वर चार हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन चौदह मात्रा की ताल है? तिलवाड़ा में सोलह मात्राएं और चौताल में बारह मात्राएं और तीन ताल में भी सोलह मात्राएं हैं और धमार ताल में चौदह मात्राएं हैं। तो इसका राइट आंसर होगा धमार, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे कम मात्राओं वाला ताल कौन सा है? तीन ताल में सोलह मात्राएं और चार ताल में बारह और कहराव में आठ और दादरा में छः। तो सबसे कम दादरा ताल में है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा दादरा, इसमें छह मात्राएं होती हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बाउल लोक संगीत किस प्रदेश का है? बाउल लोक संगीत किस प्रदेश का है? बाउल लोक संगीत बंगाल प्रदेश का है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा बंगाल। अगला क्वेश्चन, राग बिहाग की जाति क्या है? राग बिहाग की जाति औड़व संपूर्ण है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, मुख्य स्वर कितने होते हैं? मुख्य स्वर कितने होते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गमक के कितने भेद हैं? गमक के पंद्रह भेद है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पंद्रह।
अगला क्वेश्चन, शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल कितने स्वर होते हैं? शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल कितने स्वर होते हैं? शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल बारह स्वर होते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा बारह। अगला क्वेश्चन, राग में कौन सा स्वर कभी भी वर्जित नहीं होता? राग में षड्ज स्वर कभी भी वर्जित नहीं होता। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा षड्ज। अगला क्वेश्चन, फूंक कर बजाए जाने वाला वाद्य इनमें से कौन सा है? फूंक कर कौन सा वाद्य यंत्र बजाया जाता है? तो ये बांसुरी है, सबसे आसान है बांसुरी, ऑप्शन बी, जो फूंक कर बजाया जाता है। अगला क्वेश्चन, स्वर अंतराल कितने प्रकार के होते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठुमरी गायकी के साथ कौन सा ताल वाद्य बजाया जाता है? ठुमरी के साथ कौन सा वाद्य बजाया जाता है? तो तबला बजाया जाता है, ऑप्शन डी तबला। अगला क्वेश्चन, टप्पा में किस भाषा का प्रयोग होता है? ये पंजाबी भाषा में प्रयोग होता है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा पंजाबी। अगला क्वेश्चन, भातखंडे स्वर लिपि पद्धति में सम के लिए क्या चिन्ह है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हिंदुस्तानी संगीत में किसकी संख्या दस है? हिंदुस्तानी संगीत में किसकी संख्या दस होती है? तो थाट की संख्या दस होती है, ऑप्शन डी थाट। अगला क्वेश्चन, राग बिलावल का वादी स्वर क्या है? इसका राइट आंसर होगा धैवत, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, खमाज थाट के अंतर्गत आने वाला राग कौन सा है? खमाज थाट के अंतर्गत आने वाला राग देश है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा देश। अगला क्वेश्चन, संगीत रत्नाकर में कितने विकृत स्वर बताए गए हैं? संगीत रत्नाकर में कितने विकृत स्वर बताए गए हैं? तो बारह, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा बारह। अगला क्वेश्चन, ताल झपताल में कितनी मात्राएं हैं? ताल झपताल में कितनी मात्राएं हैं? दस मात्राएं हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दस। अगला क्वेश्चन।
पंडित रविशंकर किस घराने से संबंधित है? इसका आंसर भी आप कमेंट में बताइएगा। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, गान के कितने प्रकार हैं? गान के कितने प्रकार हैं? गान के कितने प्रकार हैं? तो दो हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन, छह बराबर मात्राओं के विभाग किस ताल में होते हैं? इसका आंसर होगा चार ताल। चार ताल में बारह मात्राएं होती हैं, जो छह बराबर मात्राओं का विभाग है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा चार ताल। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में स्वरों में से राग देश का वादी स्वर क्या है? राग देश का वादी स्वर क्या है? इसका राइट आंसर होगा रे, ऑप्शन बी। स्वरों में से राग देश का वादी स्वर क्या है? रे है। अगला क्वेश्चन, नाद के कितने प्रकार होते हैं? नाद के कितने प्रकार होते हैं? तो दो होते हैं, एक होता है आहत और दूसरा होता है अनाहत। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नाद दो प्रकार के होते हैं, आहत और अनाहत। अगला क्वेश्चन, राग भूपाली का वादी संवादी स्वर क्या है? राग भूपाली का वादी स्वर, वादी और संवादी स्वर क्या होता है? ग गंधार और ध धैवत होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। राग भूपाली का वादी संवादी स्वर क्या है? तो ग और ध है। अगला क्वेश्चन, राग अल्हया बिलावल किस थाट का राग है? राग अल्हया बिलावल किस थाट का राग है? बिलावल थाट का राग है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा बिलावल। अगला क्वेश्चन, राग देश के आरोह में कौन से दो स्वर नहीं लगते? राग देश के आरोह में कौन से दो स्वर नहीं लगते हैं? तो ग और ध। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित भातखंडे ने रागों के गायन समय को कितने भागों में बांटा है? पंडित भातखंडे ने रागों के गायन समय को तीन भागों में बांटा है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तीन भागों में। अगला क्वेश्चन, पंडित पलुस्कर स्वर लिपि पद्धति में सम के लिए क्या चिन्ह होता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी।
अगला क्वेश्चन, राग भूपाली की जाति कौन सी है? राग भूपाली की जाति कौन सी है? तो ओढ़व और ओढ़व, ओढ़व है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा ओढ़व ओढ़व। अगला क्वेश्चन, राग काफी का वर्जित स्वर क्या है? राग काफी का वर्जित स्वर क्या है? तो इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग देश का वादी संवादी क्या है? राग देश का वादी संवादी क्या है? तो रे प है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, विकृत स्वर कितने हैं? विकृत स्वर पांच है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है पांच। अगला क्वेश्चन, एक मात्रा में दो मात्राएं बोलना कौन सी लयकारी होगी? एक मात्रा में दो मात्राएं बोलना दुगुन लयकारी होगी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा दुगुन। अगला क्वेश्चन, गत कितने प्रकार की होती है? गत दो प्रकार की होती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन, राग भैरव का गायन समय क्या है? राग भैरव का गायन समय प्रातःकाल है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित अनोखे लाल किस घराने से संबंधित है? पंडित अनोखे लाल बनारस घराने से संबंधित है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा बनारस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किस थाट में ग नी कोमल स्वरों का प्रयोग होता है? ग नी कोमल स्वरों का प्रयोग काफी में होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा काफी। अगला क्वेश्चन, संगीत रत्नाकर किस शताब्दी में लिखा गया? संगीत रत्नाकर तेरहवीं शताब्दी में लिखा गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तेरहवीं, तेरहवीं शताब्दी। अगला क्वेश्चन, एक ताल में कितने विभाग हैं? एक ताल में छह विभाग हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा छह।
अगला क्वेश्चन, पंडित ओंकारनाथ ठाकुर किस घराने से संबंधित है? पंडित ओंकारनाथ ठाकुर ग्वालियर घराने से संबंधित थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ग्वालियर। अगला क्वेश्चन, राग भीम पलासी का संवादी स्वर क्या है? राग भीम पलासी का संवादी स्वर सा है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा सा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस ताल में एक खाली और दो ताली है? रूपक में एक खाली और दो ताली है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा रूपक ताल। अगला क्वेश्चन, पंडित कृष्ण राव शंकर किस घराने को प्रतिनिधित्व करते थे? पंडित कृष्ण राव शंकर किस घराने को प्रतिनिधित्व करते थे? तो ग्वालियर को। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ग्वालियर। अगला क्वेश्चन, सारंगी किस वर्ग का वाद है? सारंगी किस वर्ग का वाद है? तत् का। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तत् का। अगला क्वेश्चन, ध्रुपद की कितनी वाणियां हैं? ध्रुपद की चार वाणियां हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा कर्नाटक संगीत पद्धति का ताल है? त्रिवा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा त्रिवा। अगला क्वेश्चन, राग केदार की जाति क्या है? राग केदार की जाति औड़व संपूर्ण है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा औड़व संपूर्ण। बिहू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? बिहू नृत्य असम राज्य से संबंधित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा असम। अगला क्वेश्चन, संगीत मकरंद के लेखक कौन है? संगीत मकरंद के लेखक नारद है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा नारद। अगला क्वेश्चन, राग बिलावल का संवादी क्या है? राग बिलावल का संवादी क्या है? ग है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा ग। अगला क्वेश्चन, नाद की कितनी विशेषताएं हैं?
नाद की तीन विशेषताएं हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा तीन। अगला क्वेश्चन, पंडित रविशंकर के गुरु कौन थे? पंडित रविशंकर के गुरु अलाउद्दीन खां थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग विहाग का संवादी स्वर क्या है? राग विहाग का संवादी स्वर नी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा नी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ताल झपताल में कितनी खालियां हैं? ताल झपताल में एक खालियां है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा एक। अगला क्वेश्चन, धमार और रूपक ताल में कितनी मात्राओं का अंतर है? धमार और रूपक ताल में कितनी मात्राओं का अंतर होता है? धमार धमार चौदह मात्रा का होता है और रूपक सात। तो धमार में से सात घटाइएगा तो सात बचेगा, तो कितना अंतर होता है? सात का, सात मात्राओं का अंतर होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन, षाड़व संपूर्ण जाति के राग में कितने स्वर लगते हैं? षाड़व संपूर्ण जाति के रागों में कितने स्वर लगते हैं? तो छः सात। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा छः और सात। अगला क्वेश्चन, राग भैरव का गायन समय क्या है? राग भैरव का गायन समय क्या है? राग भैरव का गायन समय प्रातःकाल है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा प्रातःकाल। अगला क्वेश्चन, बराबर मात्राओं वाले चार विभाग किस ताल में होते हैं? बराबर मात्राओं वाले चार विभाग किस ताल में होते हैं? बराबर मात्राओं वाले चार विभाग तीन ताल में होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तीन ताल। अगला क्वेश्चन, पंडित रामचतुर मल्लिक किस घराने से आते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए ताकि मुझे नए वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती रहे।